गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। और आज मॉर्निंग का टाइम हो रहा है। इस टाइम हस्बैंड को ऑफिस भेजने के बाद अभी बच्चे उठे हैं, बस बच्चे फ्रेश हो रहे हैं, मुँह सब तैयार हो रहा है अभी फ़िलहाल। और मैं नाश्ता बनाने जा रही थी और मेरे पीछे देखें क्या हो रहा है। आज कराची में ठंड बहुत ज़्यादा है और हवाएं चल रही हैं काफ़ी हद तक ना, हवाएं बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई हैं। और मुझे तो समझ में नहीं आता कि स्कूल वाले जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो तब स्कूल बुला लेते हैं, और जब ठंड इतनी नहीं होती है तो फिर छुट्टियां दे देते हैं। अब ठंड स्टार्ट हो रही है और फिर छुट्टियां भी ख़त्म होने वाली हैं। तो चलें जी, अल्लाह मालिक है। अभी तो हम लोग जो है ना बस फ्रेश होके अभी बस नाश्ता वाश्ता बनाते हैं। और सबसे मज़े की बात बताऊँ, आज मेरे साथ ट्विस्ट हो गया, वो ये कि ना ब्रेड है ना पापे हैं, कुछ भी नहीं है। और मेरा नाश्ता बनाने का भी इतना ख़ास मूड नहीं है, तो बहरहाल फिर भी बच्चे हैं, बच्चों के लिए तो बनाना पड़ेगा। तो चलें जी, अभी जो है ना इनके लिए मैंने आटा वगैरह फ्रिज से निकाल के रखा है, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, और चाय चढ़ा दी है। तो आप भी चलें किचन में काम करवाने। <laughs> ये देखें हमारी चाय ऑलमोस्ट हमारी रेडी है, बस आटा मैंने सॉफ्ट करने के लिए रख दिया। अब बस अंडे वगैरह तुलते हैं, नाश्ता बनाते हैं। और दोपहर के लंच के लिए मैं आलू गोश्त बनाने वाली हूँ। अदीमा सदीम जो है ना ये लोग पढ़ रहे हैं, जब तक ये लोग पढ़ेंगे रीडिंग करेंगे, इनका मूड ख़राब हो गया। कहते हैं मैंने ये वाला नहीं पढ़ना, मैंने कोई दूसरा पढ़ना है। तो जो याद करना है वो कहता है मैं ये याद नहीं करूँगा, मैं दूसरा याद करूँगा। तो इनका मूड ख़राब हो गया। तो चलें जी, इनका भी मूड सही हो जाएगा। और कितना तैयार होने में टाइम लगेगा? हाँ, कितना रेडी भी होने में टाइम लगेगा? हो गए? जल्दी से रेडी हो जाओ, मैं नाश्ता बना रही हूँ, ठीक है? शर्म आ रही है मुझसे। <laughs> मुझसे शर्म आती है, बताओ। तो फाइनली जो है ना हमारा ये देखें लास्ट रह गया, ये बन गया है, ये बन चुके हैं। बस अब जो है ना एग वगैरह जो है इनके ये तैयार करते हैं। और हमारे पास एक इंसान आया हुआ है, इसको बहुत ज़्यादा <laughs> तेज़ भूख लग रही है, इसका बस नहीं चल रहा है, ये यहीं से खाना शुरू कर दे। जल्दी आके उठाओ मैं सब। चलो फासिया आपी को भी बुलाओ, फासिया आ जाओ। सदीम दुआ मांगो, चलो शाबाश।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
चलें जी, नाश्ता हमारा डन हो गया है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बहुत लाख शुक्र है। अच्छा, नाश्ता करने के बाद जो है ना मैं ये गोश्त चढ़ा रही हूँ ताकि दूसरे काम करती रहूँगी, और ये जब तक जो है ना अच्छे से गल जाएगा, क्योंकि गैस का प्रॉब्लम होता है ना, तो जल्दी जल्दी फिर खाना भी चढ़ाना पड़ता है। अच्छा, नए आलू में इतनी ज़्यादा डस्ट और मट्टी है ना कि इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट में भिगो के रख देती हूँ ताकि इसकी मट्टी सही से उतर जाए। तो फिर खुरच के जो है ना फिर इसको मैं छील लेती हूँ। और अभी फ़िलहाल तो है ना इसको भिगो के मैं रख रही हूँ।
मम्मा ये देखिए,
क्या मेरी जान हॉर्स बना लिया आज? <laughs> परसों से मुशक्क़त हो रही है, आज जाके इसकी शक्ल कुछ नुमाया हो रही है।
ये लो मिस, आप कलर्स कर लो।
<laughs>
के बाद करो ऑरेंज,
पढ़ाई हो रही है?
के बाद ऑरेंज करो, कलरिंग करना है।
अच्छा कलर करना हॉर्स में, सही है, जोकर मत बनाना आप।
ये यूनिकॉर्न है, यूनिकॉर्न है।
यूनिक कौन है?
येलो कलर करो, अब रेनबो बन जाएगा फिर।
अच्छा आप चलो फासिया मेरे साथ गैलरी में कपड़े उतारते हैं।
ठीक है मम्मा, आप भी कलर करो।
आज सदीम को बड़ा जो है ना ठंड वाला माहौल लग रहा है आज। सदीम क्या लिख रहे हो?
ये लो लाइट ग्रीन करो।
सदीम
80 वाले वर्ड्स दिए हैं उसको, 80 वाले वर्ड
कौन से? अच्छा AT वाले वर्ड्स, अच्छा ठीक है ठीक है।
टीचर्स का टेस्ट लेंगी उनके।
और आपका कौन सा हो रहा है? कौन से पोटैटो वेजिटेबल्स नेम और?
ना तुमने लाइन नहीं डाली ना, लाइन की वजह से फिर कलरिंग कैसे करेंगे रेनबो।
वेरी गुड, फ्रूट्स नेम और वेजिटेबल्स। अच्छा सर्दी यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गई है और इस तरह से हवाएं जूं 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 चल रही हैं। और गांव में मेरी बात हुई है अपनी चच्ची से, तो वो बता रही थी कि यहाँ पे इतनी ठंड है कि कमरे से बाहर निकलना भी बड़ा मुश्किल हो रहा है।
यहाँ पर 80 वाले वर्ड्स लिखो।
और वहाँ की ठंड तो बहुत ख़तरनाक है क्योंकि वहाँ पे दिन भी नहीं निकलता, इस तरह की पोजीशन हो गई है।
Cat and fan and hat mat set
तो गांव वाले पता नहीं किस तरह से मैनेज करते हैं। हम लोग जब जाते हैं ना पंजाब में तो हम इस तरह के मौसम में जाते हैं जैसे कि ठंड हल्की हो या गर्मियाँ भी कुछ इस तरह की हो, काबिल बर्दाश्त हो। जो कराची में रहते हैं ना वो गांव में फिर बड़ा मुश्किल होता है एडजस्ट करना। तो अभी जो है ना बस गैलरी में जा रही हूँ, कपड़े उतारती हूँ।
बाकी पर्पल करो।
फासिया जल्दी जल्दी आ जाओ बेटा। अच्छा देखिए ये शॉपर्स में इनकी बुक्स वगैरह बांध के रख दी हैं। मैंने बैग इनके धुलवाए थे, बहुत गंदे हो रहे थे, डस्टी। तो अब जो है ना बैग इनके वो देखें, ये देखें धुले हुए बैग। आज अल्लाह करे ये सूख गए हों तो फिर मैं इनको शिफ्ट करूँगी। क्या चीज़?
मच्छर कितने मम्मा?
अच्छा ये जी, ये देखें कि अभी बैग थोड़े से गीले हैं, थोड़े कपड़े भी गीले हैं, तो ये जो है ना थोड़ी देर के बाद जो है सूख जाएंगे, फिर उतारती हूँ। और हमारी गली में इतना शोर हो रहा है, इतना शोर हो रहा है, बच्चे जो है ना क्रिकेट खेल रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे पाकिस्तान की टीम आ गई है, वो <laughs> बहुत शोर कर रहे हैं। तो जब हम लोग इस कमरे में बैठते हैं ना तो अक्सर गर्मियों में भी ये लोग इस तरह से कभी कुछ कभी कुछ खेल रहे होते हैं, तो बड़ा शोर हो रहा होता है, बड़ा डिस्टर्बनेस होती है। तो अभी भी फ़िलहाल यहाँ पे यही मौसम चल रहा है कि शोर वाला। चलें जी। अच्छा जी, ये जो सदीम की जर्सी है ना, ये सब चारों बहन भाइयों की एक जैसी सेम है, वो कुछ इस तरह से है। कोरोना के बाद जो है ना, मैंने कोरोना के टाइम तो बच्चे मेरे, कोरोना से पहले बच्चे जो है ना मेरे काफ़ी अच्छे स्कूल में पढ़ते थे। फिर वहाँ पे इस तरह का कुछ सिचुएशन आया कि कोरोना में स्कूल बंद हो गए, फिर ऑनलाइन क्लासेस, फिर वो सब कुछ ऑफ करने के बाद जो है ना फिर हम लोग बड़े क्राइसिस में आ गए थे, बहुत ज़्यादा क्राइसिस में आ गए थे हम लोग के। इवन के हमारे पास जो है ना बच्चों की स्कूल की फ़ीस, ट्यूशन फ़ीस तक भी नहीं होती थी। तो मुझे जो है ना डिसीजन लेना पड़ा लास्ट कि भाई मैं इनका ट्यूशन भी बंद करा दूँ। तो बहरहाल फिर 2 साल का गैप आया, मेरे बच्चे ना स्कूलिंग ट्यूशन ये कुछ भी नहीं कर रहे थे। मैंने घर में जितना हो सकता था मैं अपने बच्चों को पढ़ाती थी। फिर एक वक्त ऐसा आया कि स्कूल खुल गए थे, बच्चे स्कूल जाने लगे। गली मोहल्ले में देखती थी तो बहुत ज़्यादा गिल्ट फील होता था, क्योंकि मैंने अपने बच्चों को हमेशा से, जब से अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये लोग समझदार हुए हैं, 3 साल की उम्र से लेके मैंने अब तक जो है ना अपने बच्चों को बस इन्हीं चीज़ों पे लगाया हुआ है। भले किताबें फाड़ते रहते हैं, खेलते रहते हैं, कलरिंग करते रहते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है कि चलो कॉपी में कुछ ना कुछ लिख ही रहे होते हैं। तो मैंने क्या किया कि मैंने एक बहुत ही ज़्यादा मिडिल क्लास स्कूल था, ठीक है, तो वहाँ फ़िलहाल मैंने यहाँ उनका एडमिशन करा दिया था। तो मैंने कहा ना होने से तो कुछ बेहतर होगा कि मेरे बच्चे थोड़ा सा पढ़ेंगे तो सही ना, स्कूल जाने का इनको शौक़ तो होगा, क्योंकि लोगों को देख के ना मुझे बहुत गिल्ट होता था। फिर बहरहाल मैंने 2 महीने वहाँ पढ़ाया था इनको, ज़ाहिर है फिर उनका <laughs> एडमिशन कराया था, तो स्कूल के जो है ना सब चीज़ें प्रॉपर ख़रीदनी पड़ी, स्वेटर, यूनिफॉर्म, हर चीज़। तो सिर्फ 2 मंथ पढ़े थे वहाँ पर। 2 मंथ पढ़ने के बाद जो है ना मैंने इनका स्कूलिंग वहाँ से ऑफ कराया, क्योंकि मेरे हस्बैंड का ऑफिस खुल चुका था फिर, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे ही उनका ऑफिस खुला मेरे हस्बैंड का, तो मैंने क्या किया कि सबसे पहले मैंने इनका स्कूल वहाँ से बंद कराया, और फिर जहाँ मैं चाहती थी कि क्या कहते हैं, जहाँ से मैं सोच रही थी कि मैं अपने बच्चों का अब यहाँ से जो है ना स्टार्ट करूँगी, तो अब मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह उन स्कूलों में पढ़ रहे हैं। और फिर जो कि स्वेटर इनके बिल्कुल नए के नए रखे हुए थे, तो मैंने कहा चलो इस साल जो है ना ये स्वेटर ऐसे निकाल लेती हूँ, तो बड़े एक्सपेंसिव है। बाहर आप जाओ ना तो एक बच्चे का ड्रेस लेने जाते हैं ना तो 4 से 5 हज़ार रुपये लग जाते हैं अगर उनकी चीज़ें आती हैं।
ये देखो,
तो आप सोचें माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, 4 बच्चों के साथ हर चीज़ को मैनेज करना बड़ा मुश्किल होता है कभी कभी। तो मैं ऐसा करती हूँ कि बस जो भी होता है ना, इंसान का लिबास जो होता है उससे मैं सोचती हूँ, मेरी एक अपनी सोच है कि बच्चों का लिबास जो है ना <clears throat> लिबास से नहीं पहचाना जाता इंसान, सिर्फ और सिर्फ शऊर से और तालीम से जो है ना इंसान की शख्सियत होती है, लिबास से शख्सियत नहीं होती।
7, 8, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 28, 29।
तो मैंने अपने बच्चों को हमेशा इन चीज़ों पे, मैं इनको यही बोलती हूँ कि बेटा कभी इन चीज़ों पे ना सोचो कि ये इसने अच्छा पहना हुआ है तो हम उससे ज़्यादा अच्छा पहना है। तो आपकी शख्सियत जो है ना तालीम से नज़र आएगी, शऊर से नज़र आएगी, तो कपड़ों से नज़र नहीं आती। तो मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जो भी जैसे भी बोलती हूँ मेरे बच्चे मैनेज कर लेते हैं। तो ये बहुत अच्छी आदत है, पॉजिटिविटी है। कपड़ों से जो है ना इंसान की शख्सियत नज़र नहीं आती है। मैं सोचती हूँ कि ये जब बड़े हो जाएंगे ना, तो जब इनकी तालीम अच्छी हो जाएगी तो ये कपड़े पहने हुए भी लोग भूल जाया करते हैं, मगर तालीम जो है ना और शख्सियत जो है वो इंसान की बड़े होके पता चलती है। तो चलें जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।
और होमवर्क देती हूँ ना।
इसी के साथ इजाज़त दूँगी, अल्लाह हाफ़िज़।
रंगों के नाम।